एक एतिहासिक G20 रही है दिल्ली डेक्लरेशन जो कई माईने में बिशेशग्यों कहते थे कि कई G20 ओं में डेक्लरेशन संभव नहीं हो पाया है क्योंकि अलग-अलग मत होते हैं इस बार G20 में प्रधान मंत्री जी की अध्यक्षता में बहरत की अध्यक्षता में दिल्ली डेक्लरेशन भी 20 देश और अफरिका यूनियन का जो प्रतनिद्व को इस बार G20 में प्रवेश करवा दिया है सभी ने मिलकर दिल्ली डेक्लरेशन पर अपनी अमीट चाप छोड़ी है विश्व के सामने जितने भी चुनौतियां हैं चाहे वो जलवाई उपरिवर्तन हो, चाहे वो मिलिनियन डिवेलप्मेंट गोल्स हो चाहे वो युद किसिती हो हर चीज़ पर इन बीस और अफरिका यूनियन सभी देशों ने सर्व समिति के साथ दिल्ली डेक्लरेशन पारित की ये एक अब्भूत पूर्व सफलता भारत की अधेक्षता में संबभ हो पाई पिछले तीन चार दिनों से हमारे सभी देशों के शेरपा एक साथ मिलकर मसौदे को तैयार करने में व्यस्त थे जो सर्व समिति से पारित हो और आज ये एक इतिहास भारत में बन चुकी है कि दिल्ली डेक्लेरेशन अब जी ट्वेंटी के पूर्ण इतिहास में समिलित हो चुकी है इसके लिए हम प्रधान मंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद और शुपकामनाई देना चाहते हैं और उनकी अध्यक्षता में भारत की अध्यक्षता में ये संभव हो पाया ये बहुत बड़ी किर्टिमान है भारत की में देखे यही तो प्रॉबलम है यही तो प्रॉबलम है आप देखो कॉंग्रस की मानसित है ये देश बनाने वाली पार्टी नहीं रही, ये देश को कलंकित करने वाली पार्टी बन गई है जब देश का गौरव का समय हो, जब नया एक कीर्तिमान स्थापित किया जा रहा हो तब इनका काम है केवल अपना लकीर लंबा नहीं कीचना पर दूसरों के लकीर को काटना देश की जनता अब इन्हें भली भांती जानती है और पूर्ण रूप से इन्हें एक बार नहीं दो बार नहीं बार बार इनको जवाब दे चुकी है पर क्या करें कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कभी सीखना नहीं चाते